देखे गूडबाय मूवी देखी अमिता बच्चन की एक्टिंग अच्छी लगी बाकी पिक्चर में इंटर्टेन्मेंट बोलके कुछ है नहीं लग रहा कि प्रात्रा सभा में आये हो और पूरा मरन का प्रात्रा सभा के बाद बाहरा आने हैं इंटर्टेन्मेंट बिलकुल अमिता बच्चन है निना गुप्ता है वह साउथ वाली हीरोईन है इतना बड़ा स्टार और पिक्चर में उत्रा मज़ा नहीं है जितना सोचे थे वेग्राउंड से गाना है लास्ट में महाकाल वाला गाना है वो अच्छा है थोड़ा उनका काम का तो कोई मतलब ही नहीं है उनकी जो एक्टिंग है उन तो सबसे टॉप है उसमें तो कोई सवाल ही नहीं है और पूरा पिक्चर उन्हों ने खीचा है कि देखे मूवी जो होती है और जो स्टार होता है उस इसमें इंटर्टेन्मेंट नहीं है इसके लिए दो धाई स्टार बहुत हो जाते इसके लिए आर्ट मूवी जीसा बना है यह इंटर्टेन्मेंट मूवी नहीं है ओक्यू थैंक्यू वन टाइम वाच है एवरेज फिलम है ज्यादा ट्रेजिक ज्यादा है उसमें और फैमिली का नौक जो दिखाया है यंग एन ओल्ड का अमिता वो उनकी जो नहीं रहों इसका अधर पता चल रहे है कि वाप और जो कॉन है और जो किछ दिखी है कैसा अधरा है जो थोड़ा बहुत एटरक करेगा ज्यादा नहीं है अगर मुजिक की बात की जाए तो मुजिक किता पसंदा है मुजिक ज्यादा नहीं है इसमें लेकिन इमस्लन सीन जो है वो पबलिक को तोड़ा बहुत कर सकते हैं तोड़ा बहुत ही नहीं है सबसे अच्छा काम उनका ही है सबसे अच्छा फॉट रॉल है जैस्ट एपिरेंस है फिर भी अच्छा काम अच्छा है और जो परिव आप कितने स्राज है थ्री अगर आप फैमली के साथ देखने आ रहे हो तो इतना तुम्हें नहीं होगा मजदा नहीं आएगा पर अगर फैमली के साथ ही आना चाहिए इसके हो और मॉम डाड को लेखिया हो उनको पता लगिया है बात है बच्छों के बारे में बताया कि बच्चे और पेरेंट्स का रिलेशन का यह और आगे से उनको कैसा फोट्रे होता है साथी सुगील ग्रोवर और अमिताब बचचछ की acting अमेजिंग थी इसमें आगर वो ना अप्टा मूवी में एक अवी अट अगर वो ना ओता मूवी में एक फैक्टर रह जाता कि अच्छा था बीजिक अच्छा था था Chicago हो सकता यसे उनका पास्ट लिखा रहे थे थो पास्ट वर फ्युचर में वहड़ा को मिलिकेट होगा वरना बहुत बढ़ी है थी प्री थृपॉइंट 5 थ्रीपॉइंट 5 थ्रीपॉंट 5 थीपॉइंट 5 थीपॉइंट 5 था था थे और दोग, क्या है।ा विजा थे टाप वा पटना प्रीटेट। एकाश कर दोड़ वस्ते है। जब एक भी विए और पटना पर चुरोण किौशा प्रीटी और युँड घ्रीप अटीट। युड यूड युड जब गरे मुंख में कर दोकी है। और यह जो फो थो फैमिलीज और फिर्जा जाए अगरे जाने के बाद हम कैसे करें हैं कि हमारी लाइव में क्या चलता है हम कैसे इसको गूत्रू करते हैं सो उस सिच्वेशन में कैसे रह के हम उसको कर पाते हैं सो सभी एक्टर ने बहुत ही सहज और बहुत ही सरल तरीके से उसको काम किया है बहुत ही अमेजिंग है डिरेक्टर का थौड़ वाइज डिरेक्शन वाइज बहुत मतलब अवर अच्छा मुझे मज़ा आया है मतलब बच्चन साब का बहुत ही अच्छा काम था बेसिकली जब घाट का सीन होता है वह अस्तियां विससाजन करने जाते हैं वह समय जो वह सीन बना और एक टाइम पर मुवी हल किसी फॉल डाउन सा हो रहा था दैन सुनूल ग्रोबर की जो एंट्री हुई और उन्होंने जो एक टिये मौवी सब्सेशन के साथ क्या मैसाजिज डरू रिख कि ए सब या सfour मेशी घ्ना पीकर गषा जो ऑसustरौ मुजिजग अशिव सकता हूं मुजिक जो इंतनस था कि कैसे मुजिक एक आपकी life में आ के और किस टरीके से ए bah wow एवरिधिं इस तो पॉर्प्रेट या इंट्री हो जब मुपी का फॉल्डाउं वाल मूमें थाने कि अब यहां से मूवी आसाल लग रहा था कि अब भूर ओर हो जादे है और है वही नस अने लगी था तर तब सुनिल को वर किया था तो वह बहुत कमाल कि एंट्री थी और तो लिफ्ट दे देते हैं तो रश्मिका कमाल थे बट रश्मिका के लिए बोलना चाहूंगी कि अगर वो डिक्शन थोड़ा साउथ वाला वह रहा रहा था ना वह हटा दे अगर उसको माइन ना करें तो बट रश्मिका की परफॉर्मेंस अच्छी थी बहुत को म्यूजी का पंप आता था तो एकदम सड़न आसमाना शुरू हो जाते थे तो फोर एन आफ थेंक्यू मुझे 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 अच्छी लगी बट बहुत ही ज़्यादा स्लोपेस्ट है मतलब विकास बहल कि हमने कुईन मुवी देखी थी कितना सीमलेसली और कंगना रनौ कि अच्छी मुझे खाना थे फ्लॉबी ऑड़िटी अच्छी ज़ए मुझे अच्छी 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 मोगा उखकते थे यहादा यहादा था इसमें तो मैंन फेक्टर जो मुझे एक व्लॉग लगा वो एडिटीटीघ था, जिसमें टो जो जब लगयादा इसन जो सब वो सब माना गया, but it's a furnished audience. आप जैसे audience को पसंदागे, तो मारे जैसे audience को पसंदागे, उन्हास एंटेटेने नहीं तालियों सीटेन ही वजेंगे. So it's a one time watch, but definitely the director should introspect now, जो ये दाइगेंटे, तीन गहंटे के बनाए जा रहागा जागा, unless your content is very strong, तो वो अभी साउथिने डाइक्टेस का content बहुत स्ट्रॉंग आता तो they get away with two hours, two and a half hours, three hours, but Indian filmmakers, Bollywood वालों को दो गहंटे से जादे के बनानी नहीं चाहिए. आमिता बच्चन तो हमेशा की तरह उनको कोई भी रोल देदीजे, कितनी भी फ्लॉप मुवियों अपनी छाप छोड़ जाते हैं, तो उनका बहुत ही अच्छा किरदार था, और नीना गुपता जी का भी करदार बहुत अच्छा था, पर उनका छोटा रोल था, और ज्यादा हो सकता था, और पवेल गुलाटी जी का भी अच्छा रोल लगा मुझे, रश्मी का मंदाना का रोल अच्छा था, और शी हैड़ साउटीनियन एक्सेंट, अभी देखिए पुष्वा मुवी में वह फटाका टाइप का रोल उनने किया, बट यह मुवी में उनका थोड़ा संजीदा रोल था, बहुत ही माइल्ड और सबमिसिव, तो वह जब डायल मुवी एक रहर हैं रश्मी के नगने, बहुत हैं, अब ड़ल रहा हैं, ऐले से लिएक रहर हैं, जिए वह पूछ़ हैं, रहा हैं, बट चनपरदेषी और एक और सांगयां, द मुवी थेक हैं, बट श्लोप इसनले हैं, तो जब वर चिए प्ट्री में मुई हाँ रहा हैं, यंकनती की श्रीकर प्रसाद की एडिटिंग क्रिस्पो सकती थी विकास बहल का डारेक्शन अच्छा है सबकी परफॉर्मेंस अच्छे तो और स्टिल गो विट थ्री स्टार्स जरू सबसे पर तैंके सो मच कि आपने मुझे उपर्शनेटी बुलने के लिए गुटबाइ फामिली गुटबाइ जो मुवी है एक फैमिली एमोशनल फ्यूंडरल कॉंसेट बेस्ट मुवी है अक्सर हम हमेशा मारधार मारधार वाले मुवी देखते रहते हैं बट कुन से इ में कभी खुशी कभी गम ऐसे जो मुवी ऐसे जो सब्जेक्ट है बहुत स्लो होते हैं बहुत इमोशनल होते हैं जो लोगों के दिलों पर डैरेकल अटक करते हैं और यह उसमें की एक मुवी है अमिता बच्चन के बारे में क्या बोलू सर हैटस ओफ तो यू कि मतलब उनके की performance से आप नोकरना लूए इतने का सब्सक्रार कि असे तैनल कीका मंधना सावी-बे ने अगला है मैं फैल के लिए थे हैं सबसे बहतर थी र्यादय सरी रश्मेग है it देवें बात करना चाहूंगा मुजिक की तो अमित त्रिविदी ने इस मुवी में मुजिक दिया है काफी धमा के दर मुजिक दिया है स्पेशली उनका जैकाल महाकाल मुझे गान अच्छा लगा और जो एक एक सीन होते हैं बैगरांड स्कोर जो भूलते हम जो इमोशनल जहा पारे में बात करूं तो विकास वेल के हमने सुपर थर्डी मुवी देखिए उनके अपकमिंग मुवी गनपत आ रही है तो उन्होंने यह प्रूव किया है कि वह सिर्फ एक बावेपिक नहीं बनाएंगे या फिर रामन रागाव जैसे उन्होंने उनका भी थोड़ा थोड करें और यह बहुत ही खुबसूरुत मुवी है और मैं उम्मीद करता हूँ कि जैसे मैंने फिल के वैसा ही आप फिल करें और जहते हैं इस मुवी को 3.5 आपटर 5 स्टार दिना चाहूं